लालच एक बुरी बला है ये आपने जरूर कभी ना कभी सुना होगा किसी ना किसी के मुँझ से दोस्तो मैं अगर आपसे कहूँ क्या आप अमीर बनना चाती हैं तो आप मैंसे बहुत सारी लोगों के जबाब होंगे कि हाँ मैं बनना चाता हूँ आप लोगों का reselling का काम नहीं चल रहा तो आप हमेशा ये चीज गूगल पर या यूटूब पर सर्च करते रहते हैं कि reselling के अलावा ऐसा कोई भी हमें काम मिल जाए जिसको हम कर लें और अच्छा खासा पैसा कमा लें मुश्टी लोगों के दमाग में ये ख्याल जरूर चलता है और अक्सर उन लोगों के दमाग में ख्याल ज़्यादा चलता है जिन लोगों ने एक समय पे काफी ज़्यदा अच्छा पैसा कमा लिया और उसके बाद उनका वो काम थोड़ा हलका पड़ गया जैसे resellers का पड़ा ह तो सेम मेरे साथ भी ऐसा ही हुआ मेरे को सुबह एक कॉल आता है कॉल आता है मेरे को बोला जाता है कि रोहित सर्मा बोल रहे हो मैंने का हां रोहित ही बोल रहा हूं उन्होंने बोला कि बीमेक रीसेलर से बोल रहे हो मैंने का हां भाई वहीं से बोल रहे हैं तो उन्होंने क्या आप अमीर बनना चाहती है मैंने का जरूर भाई इस चीज की मना कौन करेगा क्या आप जिनके लिए वीडियो बनाना चाहती है वो लोगों को अमीर बनाना चाहती है मैंने भाई मेरे साथ साथ बो भी बन जाएंगे तो और अच्छी बात है के देना सोने पर स्वहागा हो जाएगा तो उन्होंने बोला कि आप हमारे साथ जड़ जाएए और उसके बाल आप हमारी चीजों के हमारी चीजों का guidance अपने audience को दीजिए तो आप भी अमीर बनोगे वो भी अमीर बनेंगे मेरे दिमाग में एक click point किया कि ये साला MLM की बात करने वाला है मैंने उसको बोला कि मैं MLM में interested नहीं हूँ लोगों को अपनी knowledge बढ़ानी है जैसे आप लोगों को guide करते हूं उससे हम उसी तरह से guide करना है लोग अपनी knowledge बढ़ाएंगे पैसे कमाएंगे मैंने का यार प्लान तो बड़ी है लेकिन वो बताने को तयार नहीं ता बंदा कि ये चीज गया है उसने बोला कि हमारी meeting होगी meeting को join करो उसके बाद आपको पूरा plan समझा जाएगा तो मैं भी सोच रहा हूँ बहुत दिन से कि कोई ऐसा plan बने या ऐसा कोई plan हमें मिल जाए जिससे आप लोग भी पैसे कमा पाओ और मैं भी पैसे कमा पाओ लेकिन मैं कभी भी हड़ बड़ हाट मैं कोई भी decision नहीं लेता तो मैंने उनकी meeting को join किया meeting को जब मैंने join किया तो मैंने देखा कि उस meeting में जो online meeting हो रही थी उसमें बहुत सारे हमारे reseller पहले से जुड़े हुए थे उस meeting को join कर रही थे और बहुत सारी resellers का वहां पे नाम लिया जा रहा था जो already उनके plan को join कर चुके हैं मेरे दिमाग में एक आइडिया फिर से आया कि रोहित तू तो बड़ा पिछडा रहे गिया जिनको तू रीसेलिंग सिखा रहा था वो अल्रेड इस प्लान को जोइन करके बैठी है तुझे इस प्लान के बारे में पता ही नहीं है मैंने का कोई नहीं धैर रखे रोहित अभी थोड़ी देर में सारी चीज़े समझ में आ जाएंगे उस कंपिनी ने अपने प्लान को एक्स्पिरेंड किया थोड़ा ओवर्वीव में आपको दे देता हूँ उस कंपिनी का प्लान ये था कि वो कोर्स सेल करती थी और कोर्स जो सेल होते थे उनके 500 रुपई से स्टार्टिंग थी और लोगों के लिए कमाई का ओफर किया था और आप जैसे लोगों के लिए कमाई का ओफर किया था वो भी मैं आपको बताता हूं जैसे हम कोई प्लान उनका ले लेते हैं जैसे 500 रुपए का प्लान ले लेते हैं या 2000 का ले लेते हैं या 4000 का ले लेते हैं तो हम उनके मेंबर ब offer कर सकते हैं उस course के लिए और जब कोई और व्यक्ति हमारे द्वारा दिये गए link से उस course को खरीदेगा तो उस course की जितनी rate होगी उसका 90% सा हमें मिलेगा यानि कि उनके course को जो sale कराएगा उसको 90% सा दिया जाएगा उस company की तरफ से अब भाई starting का जो course था वो 500 रुपई का था 500 रुपई देखके तो हर कोई खरीद लेता है अगर हम उनका 500 रुपई का course sale करवा देते हैं तो हमारी जो कमाई होगी 4500 रुपई की कमाई होगी 50 रुपई वो company रख लेगी यानि कि एक course को sale करने पर जो 500 रुपई का है तो 4500 अगर उसी जगे 4000 या 3500 का कोई course लेता है तो 90% पैसा मिलेगा यानि काफी अच्छा पैसा मिलेगा उन्होंने मेरे को एक बात समझाई कि रोईद भाई देखो आपकी audience काफी ज़्यादा है 1500 लोग वीडियो आराम से देख लेते हैं उसमें से 500 लोग भी इस plan को join करे गए तो आप को आप लाखों रुपई कमा लोगे मै भी लोग पैसा कमाईगे अब मैंने कहा कि बहुत सारी लोगों ने इस plan को join करके रखा है तो कुछ ना कुछ इस plan में जरूर बात होगी तो मैंने जब seminar ले रहा था तो उसमें बहुत सारे resellers ऐसे थे जिनके पास मेरा contact number था मेरे चैट उनसे होती रहती थी तो मैंने एक को phone किया यह seminar पूरा होने के बाद मैंने बोला भाई तुने यह course जोइन करके रखा है कभी मुझे बताया नहीं कि रोहित भाई बहुत ही बिंदास course है आप मेरे थुरू इसको join कर लीजिए काफी अच्छा profit है यह बहुत है उसने बहुत सारी गाता गाई उसके बाद मैंने उस एक course में जो 500 रुपए वाला था उसमें basic चीज यहीं थी जैसे कि YouTube से पैसा कैसे कमाते हैं अब YouTube से पैसा कैसे कमाते हैं उसका overview दे दिया और लगवग overview दिया 12-13 मिनट में कि कैसे पैसा कमाते हैं अलग-अलग YouTuber की success story दिखा दिए कि देखो अमित बढ़ाना इतना कमा रहा ह Facebook से पैसे कैसे कमाएं Instagram से कैसे कमाएं ऐसे overview की वीडियो उन्होंने बना दी दी पांस रुपए का बोग course था तो मैंने का कि हाई ये वीडियो तो YouTube पर नॉर्मली मिल जाती है तो इसमें क्या फाइदा है तो उन्होंने बोला कि ये तो basic वीडियो है इसके अलावा आप अग पहला, सेकेंड और थर्ड और फोर्थ ये चारो तुम्हें मिल जाएंगे केबल एक ही course का payment करना पड़ेगा जो 3500-4000 रुपए का है वो payment करो बाकि ये सभी course मिल जाएंगे और उसी जगे आप पहला लोगे तो पहले का payment करना पड़ेगा दूसरा लोगे दूसरे का payment करना तीसरा वाला लोगे तीसरे का और चौता लोगे तो चौते का तो काफी जाता पैसा आपको बरवाद हो जाएगा तो इन लोगों का में सिस्टम समझ गया है इन्होंने क्या करके रखा पहले इन्होंने 500 रुपए वाला प्लान आप लोगों के लिए launch गया है यानि कि आप जब वो 500 रुपए चोटा सा मांट देखके उस कोर्स को लेते हो तो आप जब कोर्स को enroll करते हो उनकी वीडियोज को देखते हो तो आपको बहुत ही जड़ा motivation फील होता है आपको ऐसा लगता है कि हम करोड़पती बन जाएंगी जब हर्स बेनिवाल बन गया जब दूसरे ज 3500 से लेके 4000 रुपए का पेमेंट कर देती हो अब जब आप 3500 से लेके 4000 का पेमेंट करती हो तो जो आपको join कराता है उसकी बहुत ही जड़ा वहां पे कमाई हो जाती है अगर आप 4000 का पेमेंट कर रहे हो तो लगबग उसकी 3600 रुपए की एक ही बंदे से कमाई हो जाती है और 10 बंदे भी एड करा दियो तो 36,000 रुपए की कमाई हो गई तो इस तरीके से ये पूरे बिजनिस प्लान को चला रहे हैं अब मेरे वो पीछे पढ़ गए क्योंकि उन्हें ये पता था कि ये यूटूबर है और इस पर काफी ज़दा लोग भरोसा करते हैं तो बारवार उनका कॉल करना बारवार बोलना कि रोहिद भाई बताऊ कब जयोइन करना है आप बताईए आप पेमेंट नहीं कर सकते बाद मैं करते न neh हम आपका इंडोल्मेंट करतेते आप वीडियो बनाए इसके उपर तो मैंने उनको बोला कि मैं इस प्लान पर काम नहीं कर सकता और मैंने जो वीडियो देखें थी वो basic वीडियो थी जो YouTube पर हर किसी को आसानी से मिल जाएंगी मैंने का इस तरह के content को ना तो promote करूँगा ना ऐसे content पर कभी वीडियो बनाऊंगा जिससे लोगों का पैसा बरबाद हो जो चीज फ्री में मिल रही है मैं उनको clearly बता दूँगा अपने viewers को कि इने इन channel पर जाएए ये सभी content आपको फ्री में मिल जाएगा लब आप लोगों से मैं बताना चाहूंगा कि अगर आप digital marketing का course करना चाहते हैं तो YouTube पर बहुत सारी अच्छे-च्छे YouTuber हैं जो आपको free में करा रही हैं आप ऐसे दलाल खोरों के चक्कर में ना पसें अपने पैसे को बरबाद ना करें और ये MLM बाला ही system है आप लोगों को ब कराना चालू करेंगे और ये company 10% हिस्सा सीधा सीधा आप लोगों से लेती है और काफी मौटी कमाई उससे कर लेती है तो दोस्तों आप लोगों से कहना चाहूंगा कि मेरा जो decision था आप लोगों को कैसा लगा कमेंट करके बताईए वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक कर कि आप सभी लोगों का तहे दिन से बहुत बहुत धन्यवाद